नमस्कार दोस्तों, क्लास सेवंत महारा स्टरस्टेट बोर्ड, मैथेमेटिक्स, चाप्टर नुम्बर नाइन, डारेट प्रोपोर्शन एंड इन्वर्स प्रोपोर्शन इस चाप्टर में अभी नेक्स्ट जो पॉइंट हमें एकस्प्लेन करना है, वो एक पार्टनर्शिप प्रैक्टिसेट थर्टी एट तक कॉशन्स इससे पहले जो वीडियो हमने बनाये हैं, उनमें हो चुके हैं अभी हमें प्रैक्टिसेट 39 के लिए कॉशन्स सौल करने हैं, लेकिन उससे पहले हमें पार्टनर्शिप क्या होती हैं, वो समझना है, और परसिंटेज किसी नमबर का कैसे फैंड कर लेते हैं, वो भी समझना है और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को रिक्वेस्ट है कि चानल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले हरी वीडियो के नोटिफिकेशन्स मिल जाएं, और वो वीडियो आप सबसे पहले देख सकें प्रेशिप में यह जरूरी नहीं है कि दोनों भी सेम पैसे लगाएं, हो सकता है, एक के पैसे जादा हो दूसरे के कम हो, तो उन्होंने जैसे पैसे इन्वेस्ट किये हैं, उसी हिसाब से हर एक को फ्रॉपिट मिलेगा, मतलब जिसने अगर ज्यादा पैसे इन्वेस्ट के ह तो प्रॉपिट उसको ज्यादा होगा, और अगर किसने पैसे इन्वेस्ट के हैं, तो कम उसका प्रॉपिट होगा, तो उसी प्रॉपोर्शन में, अब यहाँ पे कम ज्यादा कैसे रिसाइड होता है, वो होता है प्रॉपोर्शन में प्रॉपिट डियोएड होता है, कि कि सब्पोस इन दोनों का जो प्रफिट है 14 रूपीस हो गया हो 14 रूपीस को 3 is to 4 इस रेशो में हमें डियुएड करना होता है तो इस रेशो में जैसे रेशो होगा इन्वेस्टिमेंट का उसी हिसाब से उनका प्रफिट का भी रेशो होगा तो अब यह कैसे डियुएड करता हैं वो भी हम देखेंगे अभी किसी नंबर को रेशो में कैसे डियाड करना है यह पहले हम देखेंगे फिर उसके बाद किसी नंबर का percentage find करना हो तो वो भी हम देखेंगे अब देखे 14 रूपीज को हमें 3 इस टू 4 इस रेशो में डिवाइड करना है तो उससे पहले हमें ratio कैसे आता है वो समझना है ratio कैसे आता है देखे 10 और 15 अगर दो numbers है इनका हमने अगर ratio ले लिया तो इन दोनों number को same number से हमें divide करना पड़ेगा 5 to the 10, 5 to the 15 तो 2 is to 3 यहाँ पर ratio आता है तो 2 is to 3 जो ratio आता है वो दोनों number को same number से divide करने के बाद आता है तो अब यह 3 is to 4 जो ratio है कौन से इसे दो numbers है जिनको divide करने के बाद 3 is to 4 आ गया है और कौन से number से divide करने के बाद हमें नहीं पता तो अगर 2 is to 3 ratio से हमें original number find करने हो तो इन दोनों numbers को 5 से multiply करना पड़ेगा तो original number आएंगे तो यहाँ पर हमें इन दोनों को कौन से number से multiply करना है जिससे की original number आ जाए यह हमें नहीं पता इसलिए हम इन दोनों को x से multiply करेंगे तो first जो partner होगा उसका ratio या profit suppose 3x होगा और दूसरा होगा उसका 4x profit होगा और दोनों का profit मिला के 14 rupees होगा तो 3x प्लस 4x यहाँ पर 7x is equal to 14 तो x की value find करने के लिए 14 को 7 से divide करिए तो 7 to the 14 तो x की value 2 अब x की value 2 हमें यहाँ पर रखनी है जो first partner होगा 3 into 2 उसका profit 6 rupees होगा और 4 into 2 4x दूसरा partner होगा उसका profit 8 rupees 6 over 8 दोनों के addition 14 होगी तो ऐसे हमें इस in ratio मतलब इस number को in ratio में divide करना है अब यह तो होगा division of any number in given ratio अब percentage find करने है कि सब्स 500 rupees है और 500 rupees का business है सब्स और इस business में 20% का profit हुआ है तो profit कितना हुआ है यह find करने के लिए हमें 500 rupees के 20% find करने होंगी तो हम यहां पर लिखेंगे 20% of 500 rupees तो 20% off के लिए 20 percentage symbol अगर यहां से हम अटा देते हैं तो denominator में 100 आता है off को multiply करना है multiplied by 500 यहां के दो जिरोज यहां के दो जिरोज कैंसल 5 into 20 100 rupees मतलब 500 के 20% मतलब 100 rupees हो जाता है तो ऐसे हमें percentage find करना है तो चलिए हम practice it 39 का question number 1 solve कर लेते हैं practice it 39 question number 1 Suresh and Ramesh together invested 144,000 rupees in the ratio of 4 to 5 and bought a plot of land after some years they sold it at a profit of 20% what is the profit each of them got अब question में क्या दिया गया है देखे Suresh और Ramesh ने दोनोंने मिला के दोनोंने together एक साथ 144,000 rupees invest किये हैं 4 to 5 ratio में और एक plot उनोंने खरिद लिया है after some years कुछ सालों के बाद they sold it at a profit of 20% उस plot को उनोंने 20% profit में बेज दिया है तो what is the profit each of them got तो हर एक को कितना profit मिला है इन में से आप देखिए 144,000 rupees दोनोंने 4 to 5 ratio में जमा किये हैं तो इसका मतलब 4 पार्ट अगर सुरेश के हो तो उन में से 5 पार्ट रमेश के होंगे तो ऐसे दो नॉम्बर्स जिनकी एडिशन 144,000 होगी और उन दोनों का रेशो 4 is to 5 होगा अब जिस रेशो में उनने इन्वेस्ट किया है 4 is to 5 इसी रेशो में उनको profit भी मिलना है तो दोनों ने कितने रुपिस इन्वेस्ट किया है वो हमें नहीं find करना है तो हमें find करना है कि what is the profit each of them got दोनों को कितना कितना रुपिस profit मिला है अब देखें उन दोनों को 20% का profit हुआ है तो 144,000 का हमें 20% find करना होगा जो कि profit का number हमें यहाँ पे मिलेगा तो total profit total profit जो मिलेगा वो 20% of 144,000 144,000 का 20% profit यहाँ पे मिलेगा तो 20% के लिए हमें 20 divided by 100 multiplied by 144,000 तो यहाँ के दो zeros यहाँ के दो zeros कैंसल करने है तो यहाँ का एक zero यहाँ का एक zero multiply करते वक्त यहाँ पे आगे लिखना है और 144 को 2 से multiply करना है तो यहाँ पे 288 होगा तो 28,800 रुपीस का दोनों को मिला के profit होगा अब यह जो profit होगा वो 4 is to 5 इस ratio में divide होगा क्योंकि जितने पैसे उन्होंने जमा कि है वो 4 is to 5 के ratio में जमा कि है तो जैसे investment का ratio होगा उसी हिसाब से profit का भी division होगा तो हमें यहाँ पे लिखना है प्रॉफिट इस डिवाड़ेड़ एवांग सुरेश और रुमेश सुरेश और रुमेश इन दोनों में प्रॉफिट इवाड़ेड़ेड़ होगा इन दे रिशो जो रिशो होगा वो होगा 4 is to 5 इस रिशो में जो पैसे हैं वो डिवाड़ होगे यहाँ पे जो दिये गए हैं वो अब तो इस रिशो में इन पैसे को डिवाड़ करना है इसका मतलब दोनों के पास जितने पैसे आएंगे उनका ratio ये होगा और दोनों की पैसों की addition इतनी होगी तो let सुरेश गेट रुपीज 4X और रमेश को जो पैसे मिलेंगे suppose रमेश गेट रुपीज 5X तो 4X और 5X इन दोनों की अगर हम addition करते हैं तो इस इकॉल टू 28,800 800 यहाँ पर मिलना चाहिए तो 4X प्लस 5X यहाँ पर होगा 9X is equal to 28,800 तो इस एक्स की वैल्यू जो है वो होगी 28,800 divided by 9 तो 9 से डिहाड करेंगे तो 93027 92018 आगे दो जिरूस 3200 एक्स की वैले होगी तो जो रमेश सुरेश को पैसे मिलेंगे वो 4X तो रमेश गेट हमें लखना है रमेश गेट्स और सुरेश गेट्स तो पहले हमने सुरेश का लेना था लेकिन रमेश का ले लिया तो दिखें रमेश को 5X मिलना है रमेश गेट्स 5X रुपीस तो 5X इंट्टू 3200 और सुरेश को मिलने है 4X, तो 4 x 3,200, तो यहां के 2 0s, 5 to 10, 10 को एक 0, यहां पर एक बोरो, 5 to 10, 15 प्लस 1, 16, 2 0s यहां पर, 4 to 8, 4 to 10, 12, तो 16,000 रुपीज मिलेंगे, रुपीज, और यहां पर भी रुपीज, 16,000 मिलेंगे रमेश को, और 12,800 रुपीज मिलेंगे, सुरेश को, तो इस वीडियो में इतना है दोस्तों, आगे बे और, आगे अभी और, चार कोश्चन्स हैं, इस प्रैक्टिस सेट में, जो कि हमें आगे आने वाले नेक्स्ट वीडियो में स्वाल करने हैं, तो उमिद है आपको यह कोश्चन जो है, समझ में आ गया होगा, अग अगर नहीं आ रहा है कुछ समझ में, तो आप कमेंट करके, बता सकते हैं, और हर संडे, मैं सोच रहा हों कि, लाई सेशन भी लूँ, जिससे कि, आपके जो भी डाउट्स हों, वो, क्लियर, कर सकों, अगर कोई, डाउट है तो, तो वीडियो वाच करने के लिए, आप सभी क बहुत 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 दनिवाट